कबीरधाम जिले के पुलस अधिक्षक डॉक्टर लाल उमित सी निर्देशन एवं मार्देशन में आठ जुन को पुराना पुलस लाइनी इस दित आंगनवाडी परिसर में आतरिक्त भवनी पुलस परिवार एवं जिले के भिन्न ग्राम से आए हुए छात्र छात्राय जोकी फोर्स कैट्पिक के पुलस भर्टी, आर्मी भर्टी, बीएस एफ और साथ ही में आईटी, बीप, एस आई आदी के तैयारी कर रहे हैं कि विशेश चिंतन करने हैं तो किताबों के बात्यां से अपने पढ़ाई कर सके और जिसके उद्द्धिष से पुलस पुस्तिकालय का लोकारपर्ण कबीर थाम पुलस अधिक्षक डॉक्टर लाल उमेदिसी और साथ ही ने राजनन्द गाउं पुलिस अधिक्षक संदोस सी ने रिबन काट कर लोकारबन किया जिसके पश्याद फोर्स अकार्मी के प्रशिक्षन रथ यूवक यूतियों से बुलाकात कर पुलिस अधिक्षक डॉक्टर लाल उमेद सी के द्वारा चानकारी दी गई कि अब आप अब सब को उच्छ सतर की तयारी के लिए महंगे-महंगे पुस्त के खरिदने की कोई आपशक्ता नहीं है पुलिस पुस्तकाले में अनेकों प्रकार की प्रतियोगी परिक्षाओं की तयारी के लिए पुस्त के उपलब्ध हैं और जिनका आप सब अधिक से अधिक लाब लेकर उच्छ इस्तर की प्रतियोगी परिक्षाओं की तयारी कर अपने लक्ष को पा सकते हैं साथ ही राजनन्द गाउं पुलिस अधिक्षक संतोष सीहिक को आप सब को मोटिवेट करने तथा अपने अनभूहों को साज़ा करने के लिए मुख्य तोर पर आमंत्रित किया गया है जिनसे आप सब को बहुत कुछ सिखने को मिलेगा साथ ही जिसके पश्यात पोर्ट्स अकैडमी के छाद्रि छात्राओं ने संतोष सीहिप पुलिस अरिक्षक राजनन्द गाउं का फूलों से स्वागत किया और इस अवसर पुलिस इभाग के अधिकारियों सहीद अरिक संख्या में पोर्ट्स अकैडमी के छात्र छात्राइक था कि लाड़ी उपस्तित रहे